नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों vdo, lekhpal, दरोगा, police इत्यादि परीक्षाओं के लिए सामान्य हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर चार आ चुका है और 50 प्रश्नों का ये बड़ा सेट है। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट ये होगा, ठीक है। सामान्य जानकारी का सेट है, ऑलरेडी हम तीन बना चुके हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का नाम पहले आ गया, द्वारा किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा व हृदय व आत्मा संदर्भित किया गया या फिर कहा गया है। तो देखिए दोस्तों, हृदय आए आत्मा आए, जब भी अनुच्छेद पूछे तो अनुच्छेद बत्तीस याद रखिएगा, उपचारों का जो है संवैधानिक उपचार। और दोस्तों अगर यहीं पर पूछे, अगर ऑप्शन में अनुच्छेद बत्तीस ना दिया हो और पूछे तो दोस्तों प्रस्तावना करिएगा, ठीक है। तो बी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में चिपको आंदोलन के अग्रणी नेता कौन था? अग्रणी नेता जो थे वो दोस्तों इसमें थे बहुगुणा जी, ठीक है, सुंदरलाल बहुगुणा जी। सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, सुंदरलाल बहुगुणा जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में भारत में किस प्रकार की आपात स्थिति अभी तक केवल एक बार लागू हुई है? दोस्तों जो आंतरिक आपात स्थिति है ये सिर्फ एक बार लगा है। कब लगा था ये? उन्नीस सौ पचहत्तर में, छब्बीस जून जो है उन्नीस सौ पचहत्तर में लगा था, यही एक बार लगा हुआ और वित्तीय अभी तक नहीं लगा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है, जैसे कि वो रा, राष्ट्रपति जैसे करते हैं आपके प्रधानमंत्री, वैसे ही यहाँ पर है। सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, राज्यपाल करता है। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से जो है क्या सही नहीं है? जो सही नहीं है दोस्तों वो आपका कौन सा है? तो राज्यसभा में निर्वाचन के लिए व्यक्ति की आयु जो है तीस वर्ष अवश्य होनी चाहिए, तो ठीक है। लोकसभा में निर्वाचन के लिए व्यक्ति की आयु पच्चीस वर्ष, ये भी ठीक है। राज्य विधानसभा में निर्वाचन के पच्चीस वर्ष होना चाहिए, यही सही नहीं है, यानी सी वाला जो है यही गलत है। तो सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। ग्राम पंचायत के चुनाव में मतदान के लिए पात्र अठारह, ये तो ठीक है, सी वाला जो है यही आ, सही नहीं है। नेक्स्ट बात करेंगे, प्रिंस ऑफ जो है पिलग्रिम्स नामक आ, नाम किसे प्रदान किया गया था दोस्तों? तो प्रिंस ऑफ जो है पिलग्रिम्स जो है कहा जाता है किसको? When song को कहा जाता है, किसको? सी राइट आंसर हो जाएगा, when song जी को दोस्तों ये कहते हैं, क्या कहते हैं? प्रिंस ऑफ जो है पिलग्रिम्स। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, फोटोग्राफी में मुख्य रंग होते हैं। फोटोग्राफी में कौन कौन से रंग होते हैं भैया? तो फोटोग्राफी में लाल, नीला और हरा होते हैं। तो लाल, नीला और घर हरा जो होते हैं, तो सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। प्राथमिक रंग भी इनको कहते हैं। क्या कहते हैं? प्राथमिक रंग इन्हीं को कहते हैं। लाल, हीरा, सॉरी, लाल, नीला और हरा जो है फोटोग्राफी के प्रमुख या फिर जो है मुख्य रंग होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे डॉस की बात हो रही है, डीओएस। डॉस का पूरा नाम क्या है या फिर पूर्ण रूप क्या है, फुल फॉर्म बताना है। तो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, तो सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। कंप्यूटर से क्वेश्चन है। नेक्स्ट बात करेंगे कंप्यूटर तथा टाइपराइटर के लिए, टाइपराइटर के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला कीबोर्ड की जो क्वर्टी शैली विधि का आविष्कार किसने किया था? जो क्वर्टी होता है यहाँ पर कीबोर्ड में, इसका आविष्कार दोस्तों जो की है उसका आविष्कार दोस्तों किसने किया था? याद रखिएगा। देखिए यहाँ पर क्वर्टी है और क से नाम है Christopher Thallam, Christopher Latham Sholes, sorry नाम है लैथम शोल्स नाम है, ठीक है। तो क्रिस्ट जो आपका क्वर्टी है या फिर कंप्यूटर है, टाइपराइटर और कीबोर्ड कह सकते हैं, क से सब है और क्रिस्टोफर इनका नाम भी है, तो ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है, लैथम शोल्स। नेक्स्ट बात करेंगे हस्तशिल्प के अंतर्गत आने वाली चिकनकारी जो है का कार्य मुख्य रूप से कहाँ किया जाता है? देखिए उत्तर प्रदेश में जो है फेमस है और यहाँ पर क्या हो जाएगा चिकनकारी दोस्तों जो है यहाँ पर सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। लखनऊ, लखनऊ के दोस्तों जो है कढ़ाई जो कहते हैं ये फेमस है या फिर कहें तो जो है मुख्य रूप से कहाँ किया जाता है चिकनकारी, सी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, सी यानी कि लखनऊ राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर प्रदेश के कौन से मुख्यमंत्री गोरखपुर मठ के अध्यक्ष भी थे या फिर हैं? तो दोस्तों ये जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा योगी आदित्यनाथ जी, जो हमारे वर्तमान में है, आप सभी लोग जानते हैं, बिल्कुल डी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा न्यायाधिकरण किस वर्ष स्थापित हुआ? न्यायाधिकरण जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा न्यायाधिकरण है ये किस वर्ष में स्थापित हुआ है ये बताना दोस्तों। ये जो स्थापित हुआ है छिहत्तर में हुआ है, उन्नीस सौ छिहत्तर में उत्तर प्रदेश लोक सेवा न्यायाधिकरण जो है स्थापित हुआ है। बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया? देखिए यहाँ पर असहयोग आंदोलन जो है वापस दोस्तों क्यों लिया गया? चौरी चौरा जो आ, मतलब एक आ, कह सकते हैं कि जो गोरखपुर वाला कांड है, इन्हीं के कारण जो है गांधी जी को जो है हिंसा से जानते हैं कि नफरत थी, वो जो police थाने में आग लगा दिया गया था तो उसमें कई मर गए थे police वाले। तो यहाँ पर क्या हुआ था तो दोस्तों फरवरी जो है उन्नीस सौ बाईस में दोस्तों वापस ले लिया गया। ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, किस स्वतंत्रता सेनानी को लोकमान्य की मानद उपाधि दी गई है? तो बाल गंगाधर तिलक जी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। लोकमान्य तिलक, बाल गंगाधर तिलक जी को लोकमान्य की मानद उपाधि दी गई है। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर जो है महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के लिए करो या मरो का नारा दिया था? महात्मा गांधी जी ने दोस्तों जो है 8 अगस्त 1942 जो है जानते हैं भारत छोड़ो आंदोलन के लिए दोस्तों करो या मरो का नारा दिया था। बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, महात्मा गांधी जी जो हैं भाप से चलने वाले जहाज जो है, भाप से चलने वाले जहाज जो है एसएस सफारी द्वारा दोस्तों जो है दक्षिण अफ्रीका पे पहुंचे थे, के पहुंचे थे, कहां पर पहुंचे थे ये पूछ रहा है। तो दोस्तों दक्षिण अफ्रीका के जो है डरबन में पहुंचे थे, डरबन में दोस्तों पहुंचे थे और अट्ठारह सौ तिरानवे का वो समय था जब ये जो है महात्मा गांधी जी पहुंचे थे, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका के, ठीक है। वहां पर क्या किया इन्होंने, जो रंग भेद के खिलाफ उन्होंने जो है अहिंसा से जो है क्या किया था, आंदोलन टाइप का, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, रविन्द्रनाथ टैगोर ने किस नरसंहार के विरोध में नाइटहुड की उपाधि जो है, नाइटिंगल आता है, चाहे नाइटहुड की जो उपाधि है वो दोस्तों जो है वापस कर दी या फिर लौटा दी। तो दोस्तों जो है जलियांवाला बाग में जो है जनरल डायर ने गोलियां चलवाई थी, 1919 की ये जो है समय का ये सब हुआ था। तो दोस्तों ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। इसी के खिलाफ में जो है रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने नाइटहुड की उपाधि जो है वापस दे दी या फिर कर दी, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, गांधी जी ने जून 1904 में, वही डरबन की बात हो रही है, के बाहर खालिस्तान है बस्ती नामक एक साम जो है साम सामुदायिक क्रियाशील मठ की स्थापना की। माने मठ कौन सा था? तो दोस्तों ये जो मठ है वो है फिनिक्स, फिनिक्स मठ की स्थापना की थी। यानी यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, फिनिक्स। नेक्स्ट बात करेंगे, प्रसिद्ध पीर पंजाल रेलवे सुरंग कहाँ स्थित है? पीर पंजाल जो रेलवे सुरंग है, पीर पंजाल आप सभी लोग जानते हैं, जम्मू कश्मीर बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। जम्मू कश्मीर। कोयम्बटूर को जो है दक्षिण भारत का मैनचेस्टर क्यों कहा जाता है? तो कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर इसलिए कहते हैं क्योंकि दोस्तों कपास उद्योग है, ठीक है। यहाँ पर बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, जैसे कि अहमदाबाद है। नेक्स्ट बात करेंगे, खरीफ फसलों के लिए किस तरह के मौसम की आवश्यकता होती है? खरीफ के फसलों के लिए दोस्तों जो है गर्म और नम, यानी ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। गर्म और नम जो है आ, कहेंगे मौसम की आवश्यकता होती है, ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन कभी भी उत्तर प्रदेश का राज्यपाल नहीं रहा? ऑप्शंस दे रखे हैं, उसमें से बताना है कौन कभी भी जो है उत्तर प्रदेश का राज्यपाल नहीं रहा। दोस्तों मोतीलाल वोहरा रहे हैं, ये भी रहे हैं, गिरी भी रहे हैं, और यहाँ पर जो है एन डी तिवारी जो जो है ये नहीं रहे हैं। ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, उत्तर प्रदेश के कभी भी राज्यपाल नहीं रहे हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, राम नाईक ने वर्ष खालिस्तान में उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में शपथ ली, तो 2014 में दोस्तों जो आप, आप जानते हैं, ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा डाटाबेस सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण है? कौन सा इनमें से है जो कि डाटाबेस जो है सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? तो दोस्तों ओरेकल जो है आर डी बी एम एस जो है यही है, ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, डाटाबेस सॉफ्टवेयर का उदाहरण। नेक्स्ट बात करेंगे, वह कौन सा नियम है जो बताता है कि प्रोसेसर की गति या कंप्यूटर की समग्र प्रसंस्करण शक्ति प्रत्येक दो वर्ष पर दोगुनी हो जाएगी? कौन सा नियम है जो कि ये बताता है? क्या बता रहा है कि प्रोसेसर की गति या कंप्यूटर की समग्र प्रसंस्करण शक्ति जो है प्रत्येक दो वर्ष में दोगुनी हो जाएगी। ये मूर का नियम है। किसका? मूर का नियम है। बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण है? तो दोस्तों जो लीवर ऑफिस है यही है, लीवर ऑफिस जो है ये ओपन जो है सोर्स का जो है आपका ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का उदाहरण है Libre Office. C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी फसल उत्तर प्रदेश में आमतौर पर व्यापक रूप में उगाई नहीं जाती है? तो नहीं वाला बताना है, तो गेहूं जाता है और चावल, कपास भी कह सकते हैं, और सॉरी कपास नहीं तिलहन कह सकते हैं, ये होता है, कपास ही नहीं होता है, अगर मतलब व्यापक रूप से नहीं होता है, बाकी तो थोड़ा बहुत कहीं हो जाए तो ठीक है, लेकिन व्यापक रूप से नहीं होता है। गन्ना भी काफ़ी व्यापक रूप में होता है, आलू भी होता है, व्यापक रूप में नहीं वाला पूछा है तो कपास यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, जलालुद्दीन मोहम्मद किस नाम से प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ये जो अकबर के नाम से प्रसिद्ध है, बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर कहते हैं, तो बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, खगोलविद वराहमिहिर और कवि जो है कालिदास किसके दरबार के हिस्से थे दोस्तों? तो ये विक्रमादित्य जी के थे, बिल्कुल ही ए राइट आंसर हो जाएगा। ये जो नवरत्न की प्रथा है ना, यहीं से कॉपी पेस्ट मारा गया है, ठीक है। विक्रमादित्य जी जो हैं इन्हीं से ये सब जो है लिया गया है, अकबर तो बाद में किया था, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, पृथ्वी का कठोर बाहरी हिस्सा जिसमें क्रस्ट और जो बाहरीतम जो मेंडल शामिल है उसे क्या कहते हैं? जो कठोर हिस्सा है उसको क्या कहते हैं दोस्तों? स्थल मंडल में ये सब होते हैं, स्थल मंडल है, तो बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, स्थल मंडल, कोर क्रस्ट ये सब जो है। नेक्स्ट बात करेंगे, काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी? काराकोरम पर्वत श्रृंखला में जानते हैं केटू सबसे ऊंची है, बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, केटू सबसे ऊंची है, बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम, आप सभी लोग जानते हैं पर्यावरण वाला, यहाँ पर ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, स्टॉकहोम जो है ये स्वीडन की राजधानी है। नेक्स्ट बात करेंगे, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? भारत के राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है आप सभी लोग जानते हैं पांच वर्षों का होता है, सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, पांच वर्षों का होता है। थोड़ा बड़ा प्रैक्टिस सेट है, थोड़ा सा धैर्य के साथ पचास क्वेश्चन बहुत होते हैं, अच्छे से पढ़ा करिए। किसी नए राज्य के गठन के लिए भारतीय संविधान के किस अनुसूची में, देखिए अनुसूची की बात कर रहा है, में संशोधन जो है करने की आवश्यकता होती है। तो देखिए प्रथम अनुसूची में ही मतलब बताएगा उसके क्षेत्र और जो है राज्यों के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों ए बिल्कुल ही मतलब बी में दिया है, प्रथम तो बी में दिया है ना, यहाँ पर देखिए ऑप्शन में भी इधर उधर करता है, तो बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा प्रथम अनुसूची में। नेक्स्ट बात करेंगे राष्ट्रीय कृषि बाजार, यानी बात हो रही है नाम की, मतलब एन ए एम की। क्या है एन ए एम दोस्तों जो है ये क्या है दोस्तों? तो ये जो है एक जो है ई व्यापार मंच है, ठीक है, यही राइट आंसर होगा, सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। कृषि उपज के लिए दोस्तों राष्ट्रीय जो है ई व्यापार मंच है और जो है आ, केंद्रीय कृषि जो मंत्रालय इसी के द्वारा बनाया गया है। नाम एन ए एम आता है, एन ए एम जो है नेशनल जो आपका एग्रीकल्चर और जो यहाँ पर एम मतलब मार्केट की बात हो रही है, ठीक है, बिल्कुल राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर जो है सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस। सोडा वाटर का जब भी बोतल खोलेंगे तो क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी भैया, ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। कौन सी गैस निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड, सोडा वाटर की बोतल खोलेंगे तो। नेक्स्ट बात करेंगे कार की बैटरी में प्रयोग होने वाला अम्ल। कार की बैटरी में जो प्रयोग होने वाला अम्ल है वो है सल्फ्यूरिक अम्ल। कौन सा? सल्फ्यूरिक अम्ल। डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, सल्फ्यूरिक अम्ल। नेक्स्ट बात करेंगे आरटीआई अधिनियम को खालिस्तान के दिन राष्ट्रपति की स्वीकृति मिली। तो दोस्तों ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी डीप पूछा गया है। ऐसे क्वेश्चंस यूपीएसआई के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, बाकी और भी एग्जाम में कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो याद रखिएगा। ये जो इन लोगों ने डीप में पढ़ा है याद रखे होंगे। पंद्रह जून को दोस्तों जो है राष्ट्रपति की स्वीकृति मिली थी। सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। दो हज़ार पाँच का है आरटीआई, ये तो आप जानते ही हैं।
सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में स्थित है। ये कहाँ पर स्थित है? श्रीहरिकोटा। आप कभी देखे होंगे कई बार जो है प्रक्षेपण किया जाता है, तो श्रीहरिकोटा बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय कहाँ है? ये जो है आपका मुंबई में है दोस्तों। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए उन्नीस सौ बानवे है। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ से हमें भारत और इटली के बीच होने वाले व्यापार की जानकारी मिलती है? कौन सा ग्रंथ है दोस्तों? तो जो है आपका ग्रंथ है नेचुरल हिस्ट्री। नेचुरल हिस्ट्री किसने लिखा है? प्लीनी ने लिखा है। याद लिखिएगा, प्लीनी ने दोस्तों लिखा है। इसी से हमको जो है भारत और इटली के बीच व्यापार का जो है जानकारी मिलता है। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन महमूद गजन गजनवी के दरबार से संबंधित था? कौन है जो कि महमूद जो है गजनवी के दरबार से संबंधित था? देखिए उतबी भी था और आपका फिरदौसी, अलबरूनी, ये सभी थे। तो डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, डी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। इनके कुछ इंपॉर्टेंट जो है क्या है जो उन्होंने रचना किया है, देख लीजिए उतबी का जो है, उतबी का जो है तारीखें जो है आ, क्या कहते हैं, तारीखें यामिनी जो है ये उतबी ने लिखा है। फिरदौसी ने क्या लिखा है? फिरदौसी ने दोस्तों जो है शाहनामा लिखा है और किताबुल हिंद जो है अलबरूनी का ये कभी कई एग्जाम में आता है। तो ये सभी जो है महमूद गजनवी के दरबार के जो है संबंधित हैं, दरबार से संबंधित है। नेक्स्ट बात करेंगे, 20 जून 1700, 20 जून 1700 जो है छप्पन को जो है ब्लैक होल की घटना निम्नलिखित में से किसके शासन काल में घटित हुई थी या किससे संबंधित है? तो ये सिराजुद्दौला से संबंधित है। ये काफ़ी जो है बंगाल से संबंधित पे काफ़ी अंग्रेजों पे गुस्सा थे। इन्होंने क्या कर दिया था, ये जो एक जो है एक सौ छियालीस लगभग अंग्रेजों को एक काल कोठरी में बंद कर दिया था। दम घुटने से बहुत सारे यहाँ पर अंग्रेजों की मौत हो गई थी, तो उसी को जो है ब्लैक होल के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में महात्मा गांधी ने जो है यहाँ पर दांडी मार्च जो है कब किया था, ये पूछा जा रहा है। तो दोस्तों दांडी मार्च जो है 12 मार्च को दोस्तों ऐसे याद कर सकते हैं, बहुत आसान है, 1930 को दोस्तों जो है शुरू किया था, 12 मार्च जो है 1930 को। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर स्वामी के जो है प्रथम शिष्य कौन थे? तो इन्हीं के ज, जो है जमाता थे कौन? जमाली थे। बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, जमाली थे, ठीक है, प्रथम शिष्य। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय नेता poverty and un British rule in India जानते हैं, ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जानते हैं। सी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट बात करेंगे, वर्ष 1904 में किसने के क्रांतिकारियों की गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किया? तो वी डी सावरकर जी ने, वी डी सावरकर जी ने अभिनव भारत जो गोपनीय समिति थी इसका दोस्तों आयोजन किया वी डी सावरकर जी ने। तो ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, रास बिहारी बोस द्वारा संगठित भारतीय स्वतंत्रता लीग किस संगठन का एक अग्रदूत था? तो दोस्तों जो भारतीय राष्ट्रीय फौज है इसी के दोस्तों एक अग्रदूत जो है संगठन था कह सकते हैं। बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, बी बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान, जिनको सीमांत गांधी आता है, ये सब आता है, द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलन के आंदोलन का क्या नाम था? मतलब अंग्रेजों के विरुद्ध जो है खान अब्दुल गफ्फार खान जी ने जो आंदोलन चलाया था उसका क्या नाम था दोस्तों? तो लाल कुर्ती नाम था, याद रखिएगा लाल कुर्ती। और इनको किस नाम से जानते हैं? सीमांत गांधी के नाम से भी जानते हैं, याद रखिएगा। ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और लास्ट जो क्वेश्चन है आपका पचासवां, मद्रास हिंदू सामाजिक सुधार एसोसिएशन का आरंभ किसकी मदद के लिए किया गया था दोस्तों? तो देवदासियों की मदद के लिए, या फिर एक कुप्रथा थी कहते हैं, वो एक प्रथा थी उसी को कुप्रथा में मतलब चला गया था हिंदू धर्म। उसमें बेसिकली अगर बात करें तो जो दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण जो भारत है उसमें काफ़ी आपको देवदासी से संबंधित मिल जाएगा। ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। तो ये जो है मद्रास हिंदू जो सामाजिक सुधार एसोसिएशन है ये दोस्तों आरंभ किसकी मदद के लिए किया गया था? देवदासियों के लिए। ए बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों 50 क्वेश्चन लगभग में हमने लिया और 4 नंबर ये प्रैक्टिस सेट था। आशा करते हैं दोस्तों हमारा प्रयास, हमारा ये बड़ा प्रैक्टिस सेट आपको पसंद आया होगा। अधिक से अधिक वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही जो है सेट को सॉल्व करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Please like and share.